इस कहानी के सभी पात्र काल्पनिक है। <laughs> अब जो आप एक किस्सा सुनोगे, बस लॉजिक मत लगाना, किस्सा सुनो, समझो, आप मैनिफेस्टेशन का पूरा फंडा, पूरा गेम समझ जाओगे और समझेंगे तभी तो किसी चीज़ को मास्टर कर पाएँगे, उसमें एक्सपर्ट बन पाएँगे, राइट? और हम सभी को एक मास्टर मैनिफेस्टर बनना है कि यूँ मैं सोचूं और वो चीज़ हो जाए। और मुझे कुछ भी ये डाउट्स, नेगेटिव थॉट्स, डर होगा कि नहीं होगा, ये सारी चीज़ें आए ही ना मन में। बस ये एक ना सिद्धि हासिल हो जाए काइंड ऑफ कि सोचूं और हो जाए, बोलूं और हो जाए, बस। सो, इसी को समझने के लिए हम आज का ये किस्सा सुनेंगे। बाय द वे, किस्सा मुझे भी समझ आया है, यानी मैनिफेस्टेशन का फंडा मुझे भी समझ आया है, I am sure आपको भी समझ आएगा। पर बात यह है ना दोस्तों कि समझ आना और अप्लाई करना या उसको एक्सपर्ट करके सीखना, प्रैक्टिस करना अपने लाइफ में, ये दोनों बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट चीज़ें हैं। अभी जैसे साइंस स्टूडेंट्स अगर हैं आप में से कोई, तो आपको काइनेटिक फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ये सब चीज़ें पता है, राइट? बट हार्डली हम उसे कहीं पे अप्लाई करते हैं अपने लाइफ में, या फिर कितनी सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे हम इनके एग्जाम्पल्स को देखते हैं बट हम डिकोड नहीं कर पाते, अरे ये तो वही है जो मैंने सीखा था। सो, कहने का मतलब ये है कि समझना और अप्लाई करना डिफिकल्ट है। तो समझ तो आप जाओगे, लेकिन आपको अप्लाई करने की प्रैक्टिस करनी है और मैं भी वही करूंगी। सो, एक बार एक इंसान था जो सुन नहीं सकता था, बोल नहीं सकता था, और ये बहुत पुराने समय की बात है जब दुनिया भी ऐसी ही हुई करती थी। ना वो कोई बोल सकते थे, ना कोई सुन सकता था, सिर्फ सब लोग देख सकते थे। अब इस इंसान ने अपने गुरु के पास मतलब जाकर एक रिक्वेस्ट की कि मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे लाइफ नहीं पसंद है, ये सब इशारों में बातें चल रही, ठीक है। और गुरु तो गुरु है, वो सब समझते हैं, वो अंतर्यामी है, और गुरु ही ऐसे थे जो बात कर सकते थे, बोल सकते थे, समझ सकते थे, बिकॉज ही इज गुरु, ठीक है। तो गुरु ने मैजिक चलाया, यानी बड़े प्यार से, मैजिक से, आराम से इस इंसान को ये बात समझा दी कि मैं तुझे एक टास्क देता हूँ, तू वो टास्क कंप्लीट कर देना और फिर तुझे लाइफ में जो चाहिए वो मिलना, मिल जाएगा, ठीक है। तो मुझे कोई भी रिंग ला कर देना, जो अंगूठी होती है, कोई भी अंगूठी ला कर देना, बस वो सोने की नहीं होनी चाहिए। हम्म, अब ये इंसान देख नहीं सकता, बोल नहीं सकता, पूरी दुनिया, आई एम सॉरी, ये इंसान बोल नहीं सकता, सुन नहीं सकता, और पूरी दुनिया भी बोल नहीं सकती, सुन नहीं सकती, सिर्फ देख सकते हैं, ठीक है। अब ये हर एक दुकानों में जाता है और वो बोलता है कि सोने की अंगूठी की तरफ पॉइंट करता है, कहते हैं कि ये नहीं चाहिए।
तो इंसान उसको सोने की अंगूठी ही निकाल के देता है। अब ये आदमी और समझाने की कोशिश करता है कि ये नहीं चाहिए, और क्या है, और वो सब चाहिए मुझे। They can't understand they can only see कि ये सोने की अंगूठी की तरफ़ पॉइंट कर रहा है तो वो फिर से सोने की अंगूठी निकाल के देते हैं। अब ये तो मैं शॉर्ट में निपटा रही हूँ, पर कई सारी दुकानों में ये बंदा जाकर आ जाता है। अब थक हार कर वो क्या करता है कि एक सोने की अंगूठी ले लेता है मतलब खरीद लेता है और फिर बाकी दुकानों में जाकर बोलता है कि ये नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए। फिर भी सेम चीज़ें रिपीट हो रही है। हर जगह सेम चीज़ें रिपीट हो रही है। जो वो नहीं चाहता, जो वो नहीं मांग रहा, वही चीज़ें उसको दी जा रही है सामने से। क्योंकि वो मन में क्या सोच रहा है या फिर वो क्या इशारे कर रहा है, ये दुकानदार ना समझ सकते हैं, ना उनको सुनाई दे रहा है, राइट? वो सिर्फ़ ये देख सकते हैं कि ये बंदा बार बार सोना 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 पे पॉइंट कर रहा है। अब ये बात आपको, मुझे और वो गुरुजी को पता है कि उस बंदे को सोने की अंगूठी ही नहीं चाहिए, उसके अलावा जो कुछ भी है वो चाहिए, हीरा, तांबा, पीतल, पंचधातु सब। वो थक हार के वापस अपने गुरु के पास आता है और कहता है कि I couldn't do it, नहीं मिला मुझे, सोने की अंगूठी ही मिली, उसके अलावा और कुछ भी नहीं मिला। तो उसके गुरुजी ने उसे समझाया कि जो चाहिए ना उसके बारे में सोचो, उसके बारे में बात करो और उसी को लोगों को दिखाओ। अगर तू तांबे की अंगूठी लेकर जाता, चांदी की अंगूठी लेकर जाता तो लोग वो देखते, समझ जाते और तुझे वही देते। तू क्या लेकर गया? जो तुझे नहीं चाहिए वो तू लेकर गया, राइट? तो अभी स्टोरी को यहीं पे कट शॉर्ट कर दूं क्योंकि हम अपनी बातें करते हैं, ठीक है? So this is a beautiful story where you understand कि हम भी यही गलती करते हैं विदाउट रियलाइजिंग। हमें पता नहीं होता, लेकिन हम अक्सर वही चीज़ों के बारे में सोचते हैं जो हमें नहीं चाहिए। जैसे कि मेरी एक फ्रेंड है जिसकी इंटरकास्ट मैरिज होने वाली थी और उसके मन में बार बार यही डर लगता था कि झगड़ा हो जाएगा, मेरे को कुछ भी झगड़ा नहीं चाहिए, मुझे कोई मनमुटाव नहीं चाहिए, मुझे सब इजीली हो ऐसा चाहिए। बट भले ही उसके मन में वो चाहती थी कि सब कुछ स्मूथली हो, बट डर इसी बात का होता था कि कुछ हो ना जाए, कहीं बात बिगड़ ना जाए, कहीं रिश्ता टूट ना जाए। So constantly she was thinking about वो वो चीज़ें जो उसको नहीं चाहिए।
तो मान लो कि यूनिवर्स भी उन सभी दुकानदारों की तरह है जो सुन नहीं सकते, जो बोल नहीं सकते, जो सिर्फ देख सकते हैं। ये जो आपके ऊपर देखो थोड़ा, ये जो आसमान है, ये पूरा आसमान ऐसे समझ लो कि एक बड़ी आँख है, जैसे बिग बॉस की आँख होती है ना <laughs> बिल्कुल उसी तरह एक आँख है जो कॉन्स्टेंटली देख रही है कि आप क्या इमेज दिखा रहे हो। आप भले ही ऊपर से कुछ भी दिखाओगे कि नहीं नहीं मैं तो अच्छा ही चाहती हूँ, मैं तो हेल्दी ही रहना चाहती हूँ, पर यूनिवर्स वो नहीं देखता ना। हमारी जो झूठी इमेजेस है ना, वो उसी आदमी के इशारों की तरह है जो दुकानदार नहीं समझ पा रहे थे। दुकानदार वही देख पा रहे थे जो उस आदमी के हाथ में था। उसी तरह यूनिवर्स की आँख वही देख पाती है जो हमारे दिल में है, डीप इनसाइड। अगर गहरे दिल में आपके एक उदासी छाई हुई है, टेंशन है अपनी हेल्थ को लेकर, पैसों को लेकर, करियर को लेकर, लव लाइफ को लेकर, तो वो ही इमेज यूनिवर्स देखते हैं और उन्हें लगता है कि आप वही मांग रहे हो और वही चीज़ आपको बार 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 मिलते रहती है। There is a person, one more person I know जिनकी शादी नहीं हो रही है, and that person is above thirty five now, ठीक है। तो उस इंसान ने अपने मन में यही सोचा है हमेशा कि मेरा रिश्ता नहीं हो रहा, I am not comfortable with the people जिनको मैं मिल रही हूँ, मुझे वो अच्छे नहीं लग रहे, या मेरी जो रिक्वायरमेंट है कि मेरे बूढ़े माँ बाप को मैं अपने साथ रखूँ, संभालूँ, वो रिक्वायरमेंट मेरी फुलफिल नहीं हो रही। By the way I am talking about a female person. तो यही चीज़ वो इंसान सोचते आए हमेशा मन में और वही होते गया। फिर वो जितने लड़कों से मिलते वो नई बात बनती, फिर कुछ ना कुछ अनकंफर्टेबल हो जाता, आ, कभी ये मिसिंग होता तो कभी वो मिसिंग होता। तो क्या आपको लगता है वो इंसान नहीं चाहते कि उनकी शादी हो? ऑफ कोर्स वो चाहते हैं कि उनकी शादी हो, फिर भी नहीं हो रही। क्या आपको लगता है कि वो मंदिर मस्जिद नहीं गए होंगे, कितनी सारी प्रेयर्स नहीं की होंगी, नारियल फोड़े होंगे, चढ़ाए होंगे, you know कितनी सारी मन्नतें मांगी होंगी, फिर भी नहीं हो रही। That person cries like anything कि क्यों नहीं आप मेरी बात मान रहे हो, इतना मैं आपके लिए करती हूँ भगवान, इतनी आपको मेरे ऊपर दया नहीं आ रही, आप क्यों नहीं सुन रहे, क्यों नहीं सुन रहे। तो देखो, एक तो है कि शायद वो किस्मत में लिखा के आए हैं कि नहीं होगी उनकी शादी, जल्दी से नहीं होगी या होगी ही नहीं, व्हाटएवर उनकी किस्मत। बट भगवान ये भी कहते हैं कि भाई आप अपने थॉट से, अपने एक्शन से, अपने कर्मों से अपनी किस्मत भी चेंज कर सकते हो। क्या पता है कि इंसान की किस्मत में लिखा होगा कि जैसे ही जन्म लेगा ये तीस सालों में ये मृत्यु हो जाएगी इसकी। लेकिन अगर ये इंसान अच्छे कर्म करेगा तो शायद ये बच भी सकता है। बट वो इंसान कर्म ही नहीं कर रहा, वो टेंशन में ऐसे ही लाइफ बिताता जा रहा है बस। तो ऑफ कोर्स जो लिखा है वो होगा ही, बट अगर वो इसको चेंज करने का प्रयत्न करता है, चेष्टा करता है, तो वो चेंज हो सकता है। I think this message is so wholesome कि इसमें पूरा सार लाइफ का, यूनिवर्स का, मैनिफेस्टेशन का सब कुछ इतने ब्यूटीफुली कवर हो रहा है कि मुझे खुद <laughs> इंस्पायर हो रहा है ये बोलते बोलते कि just have a good image in your heart. अब आप भले ही ऊपर से कुछ भी दिखाओ, पर आपके दिल के अंदर जो भावना है वो कब चेंज होगी? जब आप उस बातों को मानने लगोगे। दिखावा करने के बदले कि बेटा मैं तो हेल्दी रहना चाहती हूँ पर मैं होती नहीं, पर आप मानते नहीं हो ना आंटी कि आप हेल्दी रहना चाहते हो, राइट? ये मैं अपने रियल लाइफ एग्जाम्पल्स दे रही हूँ आपको कि आप मानते ही नहीं हो। जब देखो कोई फोन करता है, घुटनों में दर्द है, ये दवाई सूट ही नहीं हो रही, नहीं मेरे को तो शायद इधर दूसरे दूसरे डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, कई डॉक्टर दिखाए पर कुछ हो नहीं रहा, which is true, I agree कि ऐसा होता है कि नहीं असर दिख रहा है। लेकिन इंसान के मन में अगर ये जिद होना कि अरे मैं तो बीमार रह ही नहीं सकती, मैं बनी ही नहीं हूँ ऐसे बीमार रहने के लिए, मेरा शरीर स्वस्थ है और मैं एक अच्छी हेल्दी लाइफ जीने के लिए बनी हूँ, मैं ये करना चाहती हूँ, मैं वो करना चाहती हूँ, मैं अपने बच्चों की शादी, पोते, whatever for example, you know, मैं तो इन आंटी का एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो हम कुछ और करना चाहते हैं तो उसके बारे में सोचो कि मैं दुनिया घूमना चाहती हूँ, मैं सब करना चाहती हूँ, मैं ऐसा नहीं जी सकती, तो your body will start responding, सारी दवाइयाँ काम करने लगेंगी, सब कुछ होने लगेगा। बस हमें अपनी सोच बदलनी है और सिर्फ बदलनी नहीं, उस पर विश्वास करना है। और ये विश्वास कैसे होगा? जब आप रोज़ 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 उस बात को सोचोगे, बोलोगे, मानने लगोगे, तब चेंज होगा। और झूठ मूठ नहीं माननी है, विश्वास रखकर माननी है। So are you ready to show universe what you want, या आप अभी भी वही दिखा रहे हैं जो आपको नहीं चाहिए? सी मैसेज तो मैंने दे दिया है, आगे क्या करना है ये आपका काम है। So thank you so much for listening. I am really grateful to you. Bye.